दोस्तों, आज हमारे पास में है लेटेस्ट 2020 मॉडल महिंद्रा बोलेरो गाड़ी है और इसके अंदर आप देख सकते हैं ये 9 इंच का फुल एंड्रॉयड स्टीरियो सिस्टम आज हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं। तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा, इसका फुल इंस्टॉलेशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सब में पहले हमारे पास में एफ सेवन कंपनी का ये 9 इंच का एंड्रॉयड स्टीरियो सिस्टम है। बॉक्स आप देख सकते हैं काफ़ी डिसेंट लुक में है। चलिए अभी इसके फीचर्स के बारे में मैं आपको बता दूँ तो 9 इंच का एंड्रॉयड सिस्टम है, 1 ईयर की वारंटी आपको मिलती है, एंड्रॉयड 10 के साथ में आता है। और इसके स्टोरेज के बारे में बात करेंगे कि two plus sixteen G B आपको मिलता है, दो जी बी की रैम और सिक्सटीन जी बी की इंटरनल मेमोरी के साथ में आता है। फुल एच डी है, one zero eight zero P का सपोर्ट है, जी पी एस इसके अंदर आपको मिल जाता है और जिस तरीके से आप अपना मोबाइल फ़ोन चलाते हो उसी तरीके से इस एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम को आप चला सकते हैं। यह आप देख सकते हैं 9 इंच का हमारे पास में एंड्रॉयड सिस्टम है और पीछे में इसमें बोलेरो का पूरा फ्रेम आपको मिल जाता है जो कि proper Mahindra Bolero B six variant गाड़ी के लिए ही आपको मिल जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में इसकी सारी टच बटन्स आपको मिलेंगी जिसमें इनबिल्ट माइक मिलेगा, power button, home button, back button और वॉल्यूम अप डाउन बटन। तो ये सारी चीज़ें आपको इस एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम के साथ में मिल जाती हैं और बॉक्स के अंदर आपको सारे कपलर्स कनेक्शन मिलते हैं जिससे आप इसको वायरिंग के समय में इसकी ज़रूरत हमें पड़ती है। तो आप देख सकते हैं सारे की सारी वायरिंग भी आपको इसके अंदर मिल जाती है। और भाई इसके साथ में यदि आप स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल्स लगवाना चाहते हैं बिल्कुल बोलेरो गाड़ी के अंदर, तो वो भी फंक्शन इसके साथ में आपको मिल जाता है, अटैच कर सकते हैं आप। साथ में रिवर्स पार्किंग कैमरा का भी सपोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है। तो ऑल इन वन बहुत बढ़िया ये चीज़ है। यदि आपको अपनी महिंद्रा बोलेरो गाड़ी के अंदर लगवाना है तो बिल्कुल आप ये एंड्रॉयड सिस्टम लगवा सकते हैं। अभी यहाँ आप देख सकते हैं इसमें हमारे पास में ये जीपीएस मिल जाता है, दो यूएसबी केबल मिल जाती हैं। अभी इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं ये हमारा वह सिंगल डिन सिस्टम है जो कि कंपनी ने लगा के दिया था जेवीसी का। इसे अनइंस्टॉल करेंगे, निकालेंगे बाहर और यहाँ लगाएंगे 9 इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारा जो सिंगल डिन स्टोर सिस्टम है उसको निकालेंगे और ये 9 इंच का एंड्रॉयड स्टोर सिस्टम का इंस्टॉलेशन करेंगे। तो पहले हमारे जो जितने भी कपलर्स हमें बॉक्स के अंदर मिले थे उन सबको हम लोग यहाँ पर प्रॉपरली कनेक्ट करने वाले हैं और कनेक्ट करने के बाद में जो हमारी सिंगल डिन स्टोर सिस्टम जो लगा है उसको निकाल कर इन सारे सारा वायर कनेक्शन करने वाले। तो आपको यहाँ मैं बताना चाहूँगा कपलर टू कपलर कनेक्शन करेंगे, स्कॉच क्लिप का इसमें इस्तेमाल करेंगे जिससे वायर्स कटिंग ना हो और हमारी कंपनी की वारंटी वगैरह लैप्स ना हो। यहाँ आप देख सकते हैं प्रॉपरली इसके अंदर सारे के सारे सॉकेट्स दिए गए हैं जिसमें आप जो जितने भी हमारे केबल्स बॉक्स के साथ में आए थे वो इंस्टॉल हो जाते हैं ईजिली, तो वायरिंग वगैरह कट कहीं से नहीं होती।
नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम है और इसके सारे स्पेसिफिकेशन भी आपको वीडियो के आगे में मिलने वाले। साथ में इस गाड़ी के अंदर एक बढ़िया सा बेस ट्यूब भी हम लोग इंस्टॉल करने वाले जो कि 10 इंच का होगा और उसका साउंड का क्वालिटी आप वीडियो के एंड में देखिएगा, बहुत शानदार चीज़ है। तो बोलेरो गाड़ी के लिए ये जो सिस्टम लगाया गया है वो बहुत बढ़िया है। यदि आपको चाहिए तो मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में शेयर किया, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और ये चीज़ मैं आपको बढ़िया रीजनेबल प्राइस में प्रोवाइड करवा दूंगा। अभी आप देख सकते हैं ये हमारा जीपीएस है जो कि अभी हम लोग लगाया और सारे कनेक्शंस अभी हम लोग इस सिस्टम के साथ में अभी कर रहे हैं वायरिंग का। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से ये इंस्टॉल होगा हमारा सिस्टम बोलेरो गाड़ी के अंदर। तो सारे के सारे वायर्स का कनेक्शन अभी हम लोग कर चुके हैं। यहाँ आप देख सकते हैं proper socket to socket connection है, कपलर टू कपलर कनेक्शन है। और अब हमें जो करना है वो जो कंपनी वाला सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम है उसे हम लोग रिमूव करेंगे। तो देखिए जी, इसके अंदर दो जो स्क्रू रहते हैं उन दोनों को निकालेंगे और निकालने के बाद में हमारा ये जो सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम है वो बाहर आ जाएगा। ये जो एंड्रॉयड स्टीरियो सिस्टम है प्रॉपर बोलेरो बी सिक्स गाड़ी के लिए आपको मिल जाता है। इसके लिए आप देखिए सामने वाला जो हमारा फ्रेम है ये पूरा का पूरा बाहर निकलता है और बाहर निकलने के बाद में अभी तो हम लोग सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम को निकालेंगे और then उसके बाद में नौ इंच का एंड्रॉयड स्टीरियो सिस्टम लगाएंगे। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेम हमारा निकल चुका है। बस अभी सिंगल डिन जो सिस्टम है हमारा उसे निकालना है, सारी वायरिंग्स को अनइंस्टॉल करना है और उसके बाद में हमारा जो नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम है वो यहाँ पर इंस्टॉल होगा। तो यहाँ फ्रेम देख सकते हैं आप, नीचे में दिया गया हुआ है और एसी विंड में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं जाती कनेक्शन के बाद में, तो आप इजीली आप देख सकते हैं प्रॉपर है, वुडन फिनिशिंग के साथ में आपको कंपनी ये फ्रेम देती है। और यहाँ सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम ये देखिए हमारा जेवीसी का एकदम स्लिम एंड ट्रिम है, ये हम लोगों ने निकाल लिया है बाहर। तो ये बिना ब्लूटूथ वाला जेवीसी का सिंगल डिन स्टीरियो सिस्टम था जो कि आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। और यहाँ आप देख सकते हैं जो वायर्स ऑलरेडी कंपनी ने आपको डाल के दिए, तो अलग से वायर डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमारे जो नाइन इंच एंड्रॉयड सिस्टम के जो वायर्स हैं वो डालने। यहाँ आप देख सकते हैं ये हमारा एम्पलीफायर किट है, इंस्टॉलेशन किट से कहा जाता है, क्योंकि हम लोग बेस ट्यूब इंस्टॉल कर रहे हैं तो ये किट भी हम लोग स्टीरियो सिस्टम के साथ में कनेक्शन देंगे और पूरा अंडरग्राउंड कनेक्शन देंगे ताकि ये रियर साइड में हमारा बेस ट्यूब है उसमें जा सके। तो ये भी इंस्टॉलेशन अभी होगा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारे वायर्स हैं, तो इन वायर्स को हम लोग स्कॉच क्लिप की मदद से, ये देखिए ये जो होती है स्कॉच क्लिप होती है और दो वायर्स को कनेक्ट करने के लिए ये तरीका होता है ताकि आपकी कंपनी की जो वायर्स है वो कट ना हो और दो वायर्स का कनेक्शन भी प्रॉपर हो जाए। तो इसे स्कॉच क्लिप कहा जाता है और इसी का इस्तेमाल दो वायर्स को कनेक्ट करने के लिए हम लोग करेंगे ताकि कंपनी के वायर्स आपके कट ना हो।
तो ये बढ़िया तरीका होता है, यदि आप भी अपनी गाड़ी के अंदर किसी भी तरीके का सिस्टम इंस्टॉल करवा रहे हैं तो आप इस तरीके से ये देखिएगा, ये हो गया स्कॉच क्लिप और दो वायर्स को प्रॉपर कनेक्ट करने के लिए इसका इस्तेमाल हम लोग कर रहे हैं ताकि हमारे जो कंपनी के वायर्स है वो कट ना हो और आपकी कंपनी की वारंटी लैप्स ना हो। तो ये बढ़िया तरीका है, आप भी जब भी ये सिस्टम इंस्टॉल करवाए तो ये स्कॉच क्लिप का इस्तेमाल ज़रूर करें। यहाँ आप देख सकते हैं जितने भी हमारे कपलर से कपलर कनेक्शन हो गए वो इन स्कॉच क्लिप की तरफ से के थ्रू ही हो गए। और यहाँ आप देख सकते हैं प्रॉपरली आप इसे, अब कभी आपको उसको निकालना रहा तो ईजिली आप इन स्कॉच क्लिप को निकाल सकते हैं और आपके वायर्स भी कटना होंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं जितने भी हमारे वायर्स थे उसको में हम लोगों ने स्कॉच क्लिप का इस्तेमाल किया है और हमारा जो बेस ट्यूब लगने वाला है उसके वायर्स को भी हम लोगों ने इसमें कनेक्ट कर दिया। तो प्रॉपर वायरिंग का कनेक्शन यहाँ पर हो गया है और आपकी कंपनी की वारंटी भी लैप्स नहीं। अब जैसे कि मैंने आपको एम्पलीफायर किट बताया था, वो एम्पलीफायर किट के अंदर सारे वायर्स होते हैं जो कि आप देख सकते हैं ब्लू और रेड कलर के हैं। इसे आप देख सकते हैं कॉर्नर से एकदम अंडरग्राउंड कर रहे हैं ताकि दिखे ना आपको, और इसे पीछे तक ले जाएंगे डिक्की के पास तक, और वहाँ पर हमारा 10 इंच का बेस ट्यूब इंस्टॉल होने वाला है, तो उसका कनेक्शन भी एंड्रॉयड सिस्टम के साथ में देने वाले। तो ये गाड़ी के अंदर जो म्यूज़िक सिस्टम इंस्टॉल होगा एंड एंड्रॉयड सिस्टम और हमारा बेस ट्यूब, इसका साउंड का टेस्ट आपको वीडियो के एंड में मिलेगा, तो ज़रूर देखिएगा। यहाँ आप देखिए प्रॉपरली इसको सील कर दिया गया है ताकि आपके वायर्स दिखे नहीं, और रियर साइड तक हम लोग ने वायर्स को यहाँ पर लेकर आ गए हैं। अब यहाँ आप देख सकते हैं हमारा जो काम चल रहा था एंड्रॉयड सिस्टम का, तो वायर्स तो सारे हम लोग ने डाल दी है। अभी अंडरग्राउंड ये देखिए जीपीएस हम लोग ने बाहर निकाला और जीपीएस को ऊपर में डैशबोर्ड के पास में इंस्टॉल करेंगे। ये हो गया आपका जीपीएस जो कि इस गाड़ी के साथ में इनबिल्ट आता है। नेविगेशन सिस्टम आपको मिल जाता है, तो बिल्कुल आप इस जीपीएस सिस्टम का इस्तेमाल कर सकते हैं, गूगल मैप का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बढ़िया तरीके से। तो यहाँ आप देखिए सारे वायर्स हमारे जो थे इसके, इसमें हम लोग अब कनेक्ट कनेक्शन देने वाले सारे के सारे। तो ये देखिए हमारा जो बेस ट्यूब है उसका ये कनेक्शन हो गया है। इसके बाद में आप देख सकते हैं हमारा पावर केबल का कनेक्शन देंगे और सारे स्पीकर्स का देंगे। तो इस गाड़ी के अंदर फ्रंट साइड में 4 इंच के स्पीकर्स लगे हैं निप्पॉन कंपनी के, और रियर साइड में 6 इंच के 2 स्पीकर्स लगे निप्पॉन कंपनी के, जो कि कंपनी ने हमें इंस्टॉल करके दिए। आप अपने म्यूज़िक सिस्टम को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं तो आप रियर साइड में 6 इंच के कंपोनेंट स्पीकर्स इंस्टॉल करवा सकते हैं, उससे बोलेरो गाड़ी के जो म्यूज़िक का आउटपुट है वो बहुत बेहतरीन हो जाता है। तो अब एक वीडियो मैं आपके लिए और लेकर आने वाला हूँ जिसमें आपको कंपोनेंट स्पीकर्स और डैम्पिंग दोनों ही बताऊंगा। अभी आप देखिए सारे के सारे जो हमारे वायर्स हैं वो स्कॉच क्लिप की मदद से यहाँ कनेक्ट हो गया, और ये हो गया भाई हमारा 9 इंच का एंड्रॉयड सिस्टम ऑन। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये हो गया हमारा एफएम रेडियो का नेविगेशन। इसमें आप सारे चैनल्स को आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो देखिए वन बाय वन हम लोग सारे चैनल्स को सेट करके यहाँ पर उसको सेव कर लेंगे, ताकि आप फ्यूचर में जब भी आपको ये चैनल मिले तो आप ईजिली इसमें टच करके चला सकते हैं। तो ये रेडियो के लिए नेविगेशन हो गया जो कि 9 इंच एंड्रॉयड सिस्टम के अंदर आपको मिल जाता है।
अब भाई हमें करना ये है कि सारा इंस्टॉलेशन हो गया, अब इसे सिर्फ इंस्टॉल करना है। तो सारे के सारे रेडियो चैनल्स आप इसमें अभी कर सकते हैं सर्च और इसे सेव कर सकते हैं। इसके अलावा इस गाड़ी के अंदर फ्लोर लैमिनेशन भी हो रहा है, तो उसका वीडियो मैं एक और लेकर आऊँगा जिसमें आपको बताऊँगा फ्लोर लैमिनेशन इस गाड़ी का। यहाँ आप देखिए हमारा जो जीपीएस है साइड कॉर्नर में यहाँ पर हो जाता है स्टिक, और इसी के थ्रू आप कभी भी अगर गूगल मैप का इस्तेमाल करेंगे तो ये जीपीएस उसी के लिए काम में आता है। अब भाई हमें सिर्फ ये करना है कि इन एंड्रॉयड सिस्टम को हमको यहाँ पर इंस्टॉल करना है। अब ये देखिए दो यूएसबी पोर्ट है आपके पास में, इसमें दो पेन ड्राइव लगा के आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसी पोर्ट के अंदर आप मोबाइल फ़ोन को चार्ज भी कर सकते हैं। अब देखिए हमने जो एम्पलीफायर किट पीछे लाया था उसको ग्राउंड देने के लिए ग्राउंड कनेक्शन देना ज़रूरी रहता है ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो। तो उसके लिए देखिए जो ग्राउंड कनेक्शन के लिए एक वायर हम लोग नीचे में ही स्क्रू की मदद से दे रहे हैं जिससे ग्राउंड कनेक्शन हो जाए और आपका जो बेस ट्यूब है उसमें कभी शॉर्ट सर्किट ना हो। तो ये चीज़ का भी ध्यान आपको रखना ज़रूरी है। चलिए अभी ये जो हमारे रियर साइड का जो बेस ट्यूब के एम्पलीफायर किट है उसका कनेक्शन हम लोगों ने रियर साइड तक कर दिया है। अब आपको दिखाता हूँ जो 10 इंच का बेस ट्यूब इंस्टॉल होने वाला है वो। तो यहाँ आप देख सकते हैं डबली डिजिटल इसका आउटपुट मिलेगा। बो स्टिक कंपनी का है, 10 इंच का एंड्रॉयड सिस्टम है, five two double zero B T इसका सीरीज़ है और इसके अंदर सारे कपलर्स आपको मिल जाते हैं कनेक्शन करने के लिए। बॉक्स आप देख सकते हैं काफ़ी डिसेंट है, ब्लैक कलर का बॉक्स है और बो स्टिक बहुत बढ़िया कंपनी है और इसका जो बेस ट्यूब का आउटपुट आपको अभी मिलने वाला है वो आप देखिएगा, मैं इसका पूरा बेस आपको सुनाने वाला हूँ। तो ये यहाँ देखिए 10 इंच का ये बो स्टिक का रेड एंड ब्लैक कॉम्बिनेशन का काफ़ी शानदार ये बेस ट्यूब भी अभी हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं। रियर साइड में ये इंस्टॉल होगा और इसको इस तरीके से इंस्टॉल करेंगे कि कभी आपको इस बेस ट्यूब को निकाल के घर पे रखना पड़े तो आप इजीली दो वायर्स को आप निकालिए और इसे बाहर कर दीजिए। जब आपको इसे री इंस्टॉल करना है तो वापस से दो वायर्स का कनेक्शन कीजिए और वापस से इसे इंस्टॉल कर दीजिए। तो इस तरीके का कनेक्शन इससे हो जाता है। जब भी आपको अनइंस्टॉल करना है तो आप अनइंस्टॉल कर लीजिए, इंस्टॉल करना है तो आप इंस्टॉल कर लीजिए। तो ये बढ़िया चीज़ है। यदि आपको ये लगता है कि भाई ये 10 इंच का स्पेस ज़्यादा घेर रहा है तो आप 8 इंच का भी बेस ट्यूब अपनी बोलेरो गाड़ी के अंदर लगवा सकते हैं, लेकिन 10 इंच का जो बेस पावर आपको मिलेगा वो 8 इंच के अंदर आपको नहीं मिलेगा। इसलिए आप अगर पीछे में जगह को लेकर कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं तो आप बिल्कुल 10 इंच का ये बेस ट्यूब अपनी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। तो अभी इसका सारा कनेक्शन हम लोग ने कर दिया है और <clears throat> ये देखिए बड़ा ही खूबसूरत बेस आपको मिल जाता है इसके अंदर और इसका साउंड का क्वालिटी भी मैं आपको अभी वीडियो के एंड में बताने वाला हूँ।
चलिए अभी हम लोग ये करेंगे कि जो हम लोगों ने सिस्टम लगाया है उसको ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लिया। ब्लूटूथ कनेक्ट करने के बाद में आप अपने मोबाइल फ़ोन में जो भी गाना प्ले करेंगे वो इसमें ऑटोमेटिकली अटैच हो जाएगा। इसके अलावा इसके अंदर आपको वाईफाई का सपोर्ट भी मिल जाता है। अपने मोबाइल फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन करके आप इसके अंदर वाईफाई में इंटरनेट का इस्तेमाल करके यूज़ कर सकते हैं। तो अभी देखिए हम लोगों ने ब्लूटूथ को हमारे मोबाइल फ़ोन से यहाँ पर डायरेक्ट कनेक्ट कर लिया है और मोबाइल फ़ोन के अंदर आपके जो भी म्यूज़िक चलेंगे वो आपके सारे स्पीकर्स के अंदर आउटपुट में आपको देखने को मिलेगा। तो ये पहला फंक्शन हुआ जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो मोबाइल फ़ोन से हम लोगों ने इस सिस्टम को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी दे दी है और इससे आप अपने म्यूज़िक को चला सकते हैं। चलिए अभी हम लोग जो हमारा नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम है उसको आप इंस्टॉल करेंगे। तो आप ये देखिए सारे वायर्स अंडरग्राउंड हो गए हैं और ये हो गया भाई हमारा ईजिली इंस्टॉल आपका नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम। ये चीज़ है भाई जो कि प्रॉपर बोलेरो गाड़ी के लिए है और ये आप अपने बोलेरो गाड़ी के अंदर बिल्कुल लगा सकते हैं। बहुत ही शानदार चीज़ है और इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाती है भाई। आप देखिए ऊपर में जो स्पेस दिया गया है एसी विंड का प्रॉपर है। चलिए अभी आपको मैं नीचे के जो हमारे एसी के लिए बटन जो दी गई है वो भी दिखाता हूँ। तो ये देखिए काफ़ी ज़्यादा गैप है, बस आपको नीचे से इसको इस्तेमाल करना होगा। तो ये प्रॉपर है भाई, यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। बोलेरो बी सिक्स के लिए ही ये nine inch Android system design हुआ है। प्रॉपरली आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लुकिंग वाइज बहुत बढ़िया है और एक टच स्क्रीन एंड्रॉयड सिस्टम आप अपनी लेटेस्ट Mahindra Bolero B six गाड़ी के लिए लगवा सकते हैं। तो यहाँ लुक देखिए भाई बहुत शानदार है और ये चीज़ आप अपनी बोलेरो गाड़ी के अंदर बिल्कुल लगवा सकते हैं। यहाँ देखिए नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम के साथ में जब आप रिवर्स पार्किंग कैमरा भी अटैच कर लेंगे तो फुल स्क्रीन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। देखिए साइड व्यू मैं आपको दिखा दूँ तो प्रॉपरली आप एसी विंड देख सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, इसमें एयर बढ़िया तरीके से आएगी, कोई इसमें परेशानी नहीं है क्योंकि इसका जो फ्रेम है वो प्रॉपरली बोलेरो गाड़ी के लिए बना हुआ है। नीचे से भी आप बटन देख सकते हैं, इसमें भी आपको बहुत ज़्यादा गैप दिखने को मिलेगा, बटन को ये कवर नहीं कर रहा है, ईजिली है। तो बढ़िया चीज़ है बोलेरो गाड़ी के लिए नाइन इंच एंड्रॉयड सिस्टम जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। चलिए अब इस इस एंड्रॉयड सिस्टम के स्पेसिफिकेशन आपको वन बाय वन बता दूं। देखिए कैप्टिव टच आपको मिल रहा है, ईजिली आप इसको टच कर सकते हैं। इसके अंदर आपको यूट्यूब मिल गया, इसके अंदर अपना आईडी पासवर्ड डाली ईमेल का और आप यूट्यूब भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा मैं बताऊं तो रेडियो भी का सपोर्ट मिल जाता है आपको, जीपीएस का सपोर्ट मिल जाता है, गूगल मैप का सपोर्ट मिल जाता है। और यहाँ पर आप देखिए तो वॉल्यूम अप डाउन करने का भी यहाँ पर सारा का सारा सिस्टम मिल जाता है। ये देखिए गूगल मैप, जीपीएस हम लोगों ने लगाया है तो गूगल मैप का इस्तेमाल कर सकते हैं आप। इसके अलावा आप गूगल क्रोम का इस्तेमाल कर सकते हैं और रेडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं। वाईफाई का इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं, इंटरनेट पूरा चला सकते हैं आप। और जिस तरीके से आप अपना एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन चलाते हैं सेम उसी तरीके से पूरा नेविगेशन आपको इस सिस्टम के अंदर मिल जाता है। यहाँ आप देखिए डिजिटल क्लॉक भी आपको मिल जाती है, ये सारी सेटिंग्स आपको मिल जाती है और ये सारे शॉर्टकट्स बटन्स भी आपको मिल जाते हैं रेडियो, म्यूज़िक सब चीज़ के लिए। यहाँ आप देख सकते हैं प्ले स्टोर भी इसमें दिया गया है। आपकी पसंद की जो भी एप्लीकेशन है आपको डाउनलोड करनी तो बिल्कुल प्ले स्टोर में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अंदर मूवी देख सकते हैं आप, फ़ोटोज़ देख सकते हैं, यूट्यूब के वीडियोज़ देख सकते हैं और गेम भी खेलना चाहे तो बिल्कुल इसके अंदर आप गेम भी खेल सकते हैं। तो ये एंड्रॉयड स्टीरियो सिस्टम जिस तरीके से आप अपना mobile phone, Android mobile phone चलाते हैं सेम उसी तरीके से चला सकते हैं। ये देख सकते हैं आप कैलकुलेटर आ गया हमारा। ये देखिए स्लाइड डाउन करने के लिए यहाँ पर सारे के सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने के लिए मिल जाता है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप और चाहे तो इसका इस जो बैकग्राउंड है वो भी चेंज कर सकते हैं। ये हमारा स्क्रीन को भी स्प्लिट कर देता है। ये आप देख सकते हैं हमारा जीपीएस नेविगेशन सिस्टम यहाँ चालू हो गया है। ऊपर आप देखिए ब्लूटूथ और वाईफाई हमारे दोनों कनेक्ट हैं, बैक बटन्स आपको मिल जाते हैं और यहाँ आप देख सकते हैं ईज़िली आपको डेस्टिनेशन डालना है और इस नेविगेशन मैप का इस्तेमाल भी आप अपनी बोलेरो गाड़ी के अंदर इस सिस्टम के थ्रू इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सब में पहले जिस तरीके से नया मोबाइल फ़ोन आता है तो हमको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के उसके अंदर लॉगिन करना रहता है। तो सेम एज it is आपको भी इसको करना पड़ेगा पहले और उसके बाद में जैसा मोबाइल फ़ोन चलता है वैसा आप इसे चला सकते हैं। चलिए आपको यूट्यूब मैं इसमें चला के दिखाता हूँ। तो ये देखिए हमारा यूट्यूब बढ़िया चल रहा है। नौ इंच का स्क्रीन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। Full H D one zero eight zero P resolution का आपको इसके अंदर सपोर्ट मिल जाएगा और भाई बढ़िया यूट्यूब में वीडियो देख के आप लॉन्ग जर्नी में भी मज़ा ले सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं वीडियो का क्वालिटी आपको और मैं बता देता हूँ इसका जो कि है यहाँ पर। ये अभी हमारा छोटा स्क्रीन है, इसको बड़ा भी करेंगे अभी हम लोग। तो ये देखिए ये वीडियो क्वालिटी भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी जो कि प्रॉपर यूट्यूब से चल रहा है इंटरनेट के माध्यम से और इसमें इंटरनेट कनेक्टिविटी हम लोग मोबाइल फ़ोन के हॉटस्पॉट से दिया है, वाईफाई के थ्रू ये काम कर रहा है। तो अभी देख सकते हैं ये हमारा वीडियो यहाँ पर जो है ऑन हो चुका है। इसका स्क्रीन मैं आपको बड़ा करके बताता हूँ। तो ये आप देखिए फुल स्क्रीन हो गया, नाइन इंच का, क्वालिटी बड़ी शानदार है। और इसके अलावा भी इसके अंदर बहुत सारे फंक्शंस हैं। ये देखिए ये स्क्रीन भी स्प्लिट हो जाती है जिस तरीके से मोबाइल फ़ोन में होती है। तो यहाँ देखिए हमारा बैकग्राउंड में वीडियो भी चल रहा है और आप नीचे में काम भी कर सकते हैं। तो ये फंक्शन भी इसके अंदर मिल जाता है भाई। इसके अलावा सेटिंग्स में जाएंगे तो आप सारे के सारे जो आपके ऑडियो ऑडियो को भी आप सेटिंग दे सकते हैं। यहाँ आप चेक कर सकते हैं कि आपका कौन सा स्पीकर चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो देखिए लेफ़्ट कॉर्नर का, राइट कॉर्नर का, बैक साइड का, तो जिस भी कॉर्नर पे आप लेके जाएंगे शहरों को सिर्फ उसी कॉर्नर का स्पीकर ऑन होगा। तो ये सेटिंग्स भी आपको इसके अंदर मिल जाती है। रिवर्स पार्किंग कैमरा लगाते हैं तो उसका व्यू भी मिल जाता है। बोलेरो गाड़ी के अंदर आप स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल्स बटन लगाते हैं तो वो भी हो जाता है। तो भाई ये हो गया हमारा नाइन इंच का एंड्रॉयड सिस्टम। चलिए अब हम लोगों ने दस इंच का जो बोस्टिक का एंड्रॉयड बेस ट्यूब लगाया है उसका साउंड टेस्ट सुनते हैं। तो आप अपने कानों में लगा लीजिए भाई हेडफोन और सुनिए इसके बेस का पावर। मोबाइल से करो मोबाइल में।
दोस्तों जैसे कि आपने अभी देखा बोस्टिक के 10 इंच का जो बेस ट्यूब हम लोगों ने इंस्टॉल किया, उसका बेस का पावर बहुत ज़्यादा हाई है और ये एक डीजे के जैसा काम करने लगता है बोलेरो गाड़ी के अंदर। तो बिल्कुल आप इससे अपनी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। और भाई ये देखिए मेरा ये यूट्यूब चैनल है और इसके आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को। और भाई ये एंड्रॉयड सिस्टम और बेस ट्यूब यदि आपको चाहिए तो बिल्कुल डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर किया है, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये मैं आपको होम डिलीवर करवा दूंगा और बड़े ही रीज़नेबल प्राइस में। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।